Hello student, welcome to my YouTube channel. आप में से बहुत सारे जो व्यूअर्स हैं उनका एक क्वेश्चन आ रहा था कि सर msc Chemistry के बाद Private Teaching अच्छा ऑप्शन है या private job in various pharmaceutical companies and various other industries ये ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बनाया जाए, क्योंकि ये एक ऐसा डाउट है जो कि आफ्टर एमएससी मेरे मन में भी आया था और मैं जब भी कई सारे दूसरे स्टूडेंट से भी जब बात करता हूं तो ये एक ऐसा डाउट रहता है जो कि बहुत सारे स्टूडेंट के मन में रहता है। तो आज के इस वीडियो में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि जब आप msc Chemistry करते हैं, उसके बाद अगर आप पीएचडी करते हैं और Private Jobs अगर ज्वाइन करते हैं, या फिर आप एमएससी के बाद अगर प्राइवेट जॉब ज्वाइन करते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर रहता है या फिर Private Teaching ज़्यादा बेहतर रहती है। यहाँ पर हम गवर्नमेंट जो teaching jobs होती है उनके बारे में बात नहीं करेंगे, वो तो एक बेस्ट ऑप्शन होता है। बात हम करेंगे प्राइवेट जो जॉब्स और Private Teaching के बारे में। तो दोस्तों msc Chemistry जब आप कर लेते हैं तो उसके बाद Private Jobs वेरियस सेक्टर्स में आपके लिए अवेलेबल रहती है, जिसमें कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज हैं, सीआरओ हैं और बहुत सारी केमिकल इंडस्ट्रीज है। इसके अलावा भी डिफरेंट डिफरेंट लैब्स होती है, जिसमें कुल मिला के हम ये कह सकते हैं कि जो msc Chemistry का स्टूडेंट है उसे जॉब की इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं उसे जॉब मिल ही जाती है। लेकिन यहाँ पे जो इश्यू आता है फ्रेंड्स, वो ये रहता है जिससे आप I think जो भी इस वीडियो को देख रहा है वो एग्री करेगा इस बात से कि जो जो, जो इश्यू रहता है सबसे मेन वो रहता है सैलरी का। सैलरी बहुत ही कम ऑफर की जाती है 80% केसेस में। यहाँ पर मैं 20% जो है वो एक्सेप्शनल केसेस होते हैं जहाँ पर कि अच्छी सैलरी ऑफर की जाती है। अब आप यहाँ पर पूछेंगे कि जो अच्छी सैलरी है उससे मेरा क्या तात्पर्य है, तो अच्छी सैलरी से मतलब है कि एटलीस्ट आपको 25 टू 30,000 रुपीज़ अगर कहीं पे ऑफर हो रहे हैं, लेकिन ऐसा सिर्फ 20% केसेस में होता है। 80% केस में सैलरी 20,000 रुपीज़ पर मंथ से नीचे ही रहती है। ये एक बहुत ही बिटर ट्रुथ है। तो अब जो यहाँ पर बात आ जाती है कि अगर वहीं पर अगर हम देखते हैं, हम यहाँ पर Private Teaching जॉब की भी बात कर लेते हैं, तो Private Teaching जॉब अगर आप msc Chemistry हैं तो आपको अगर आपने बीएड कर रखी है, बीएड जो कि 2 ईयर का कोर्स होता है जिसे हम बैचलर ऑफ एजुकेशन कहते हैं, तो आपने अगर बीएड कर रखी है तो आप प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ा सकते हैं। प्राइवेट स्कूल में आप इलेवेंथ ट्वेल्थ के स्टूडेंट को केमिस्ट्री पढ़ा सकते हैं। वहाँ पर आपको ऑन एन एवरेज जो सैलरी ऑफर की जाएगी वो 20,000, 15 टू 20,000 इतनी सैलरी ऑफर की जाती है। कुछ अच्छे स्कूल्स होते हैं, कुछ इंटरनेशनल स्कूल्स हैं, कुछ अच्छे इंग्लिश मीडियम के स्कूल्स हैं, वो 35,000 तक की भी सैलरी ऑफर करते हैं। वहीं अगर कॉलेज teaching की बात करें तो कॉलेज में आप एमएससी के बेस पर पढ़ा नहीं सकते हैं, आपको एटलीस्ट या तो नेट क्वालिफाइड होना ज़रूरी है एमएससी के बाद, या फिर आपकी पीएचडी होना ज़रूरी है। तो कॉलेज में भी जो सैलरी ऑफर की जाती है, इवन आपको जानकर ये आश्चर्य होगा कि कई सारे कॉलेजेस स्कूल से भी कम सैलरी ऑफर करते हैं।
तो कॉलेजेस में आपको maximum twenty five thousand rupees maximum salary offer की जाती है। और कोई अगर बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी होगी, प्राइवेट यूनिवर्सिटी, तो वहाँ पर आपको थर्टी फाइव थाउजेंड तक की भी सैलरी मिल सकती है। वहीं अगर हम बात करेंगे कि एक पीएचडी स्टूडेंट अगर वो इंडस्ट्री में ज्वाइन करेगा तो इंडस्ट्री में उसको लगभग थर्टी फाइव से फोर्टी थाउजेंड या फोर्टी फाइव थाउजेंड तक की सैलरी ऑफर होती है। तो यहाँ पर हमने जो है वो ये बात कर ली कि दोनों आइदर आप Private Jobs में जाते हैं या फिर Private Teaching में जाते हैं तो सैलरी रेंज क्या रहती है। तो आपने ये देखा होगा कि जो सैलरी रेंज है वो लगभग लगभग क्या है, सिमिलर है। लेकिन यहाँ पर एक जो बहुत बड़ी बात अब तक मैंने देखा है, कई सारे स्टूडेंट के साथ ये हुई है कि जब आप कंटिन्यू करते हैं अपनी जॉब को, यानी कि जब आप फोर टू फाइव ईयर्स आप अपनी जॉब में स्पेंड कर लेते हैं, एक तरफ हम बात करेंगे Private Jobs जो कि teaching jobs हैं और एक तरफ हम बात करेंगे प्राइवेट जॉब जो कि इंडस्ट्री जॉब है। तो Private Jobs जो teaching की होती है उसमें सेचुरेशन लेवल बहुत ही जल्दी आ जाता है। इसका रीज़न ये है कि आप जो है वो Private Jobs में आप समझ सकते हैं इतना ज़्यादा इंक्रीमेंट आपको नहीं मिलेगा teaching में, क्योंकि जो यूनिवर्सिटीज़ में आप पढ़ा रहे हैं या फिर किसी स्कूल में भी आप पढ़ा रहे हैं इतना ज़्यादा आपको इंक्रीमेंट नहीं मिलेगा। और जो दूसरी चीज़ रहती है pay and perks, other perks, यानी कि जो सैलरी के अलावा जो पर्क्स रहते हैं वो बहुत ही कम होते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें होती है ये क्या कर देती है कि जॉब को बहुत ज़्यादा सेचुरेट बना देती है। और इस वजह से after spending four to five years जो कैंडिडेट है उसको ये लगने लगता है कि मीन्स मैं वही रूटीन मोनोटोनस काम कर रहा हूँ, कोई ज़्यादा मेरी ग्रोथ नहीं हो रही है। एट द सेम टाइम अगर आप कंपेयर करते हैं इंडस्ट्री के साथ तो इंडस्ट्रीज़ में देखिए क्या है कि हो सकता है एक जो स्टूडेंट है वो कम में ज्वाइन कर रहा है। मतलब अगर एक तरफ हम बात करें teaching jobs की तो किसी को हो सकता है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का इनिशियल स्टार्टिंग पैकेज मिला, एमएससी की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, और किसी को अगर इंडस्ट्री में ज्वाइन होता है उसको इनिशियल फिफ्टीन थाउजेंड या फिर ट्वेंटी थाउजेंड की ही सैलरी मिली। आफ्टर फाइव ईयर्स अगर हम देखेंगे तो इंडस्ट्री का जो स्टूडेंट है, जो इंडस्ट्री में जिसने ज्वाइन किया था, तो वो ज़्यादा डायनेमिक हो जाता है। वो फाइव ईयर्स में एटलीस्ट एक या दो सैलरी हाइक भी ले लेता है, सैलरी जॉब जो है वो स्विच कर लेता है। इस वजह से उसकी सैलरी आफ्टर फाइव ईयर्स वो ज़्यादा अच्छे लेवल पर पहुंच जाता है। तो यहाँ पर कई सारे स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो कि three to five years teaching jobs करते हैं, उसके बाद फिर इंडस्ट्री में आते हैं। तो जब इंडस्ट्री में वो आते हैं तो उन्हें फिर वापस जीरो से शुरुआत करनी पड़ती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि दोनों ही जो सेक्टर हैं, teaching है या फिर जॉब है, उसमें अगर अपन लॉन्ग टर्म की बात करें कि लॉन्ग टर्म कौन सी ज़्यादा ग्रोथ देगा, कौन सा ज़्यादा पे एंड पर्क्स देगा, तो डेफिनेटली यहाँ पर जो इंडस्ट्री की जो जॉब होती है वो यहाँ पर बाजी मार लेती है, क्योंकि वहाँ पर आपको एक डायनेमिक आपकी प्रोफाइल बन जाती है। कई सारी जो कंपनियां हैं over the period of time जैसे जैसे आप एक्सपीरियंस गेन करते हैं तो आप धीरे धीरे जो है वो अच्छी पोजीशन पर पहुंचने के चांसेस रहते हैं अगर आप कंटिन्यूस मेहनत करते जाएंगे। वहीं अगर हम बात करेंगे teaching जॉब की, तो आप उसमें चाहे कितनी ही कंटिन्यूस मेहनत कर लो, आप एक सर्टन लेवल पर आने के बाद आपकी ग्रोथ रुक जाएगी। ऐसा बहुत सारे स्टूडेंट के साथ हुआ है। इवन कई सारे मेरे जो कलीग्स थे वो भी टू टू थ्री इयर्स उन्होंने पीएचडी करने के बाद किसी कॉलेज में पढ़ाया, लेकिन फिर गवर्नमेंट जॉब की कोई अपॉर्चुनिटी उन्हें नज़र नहीं आई तो उन्होंने फिर इंडस्ट्री में स्विच कर लिया। तो यहाँ पर आप कहेंगे कि सर आप जो है वो teaching जॉब के बारे में तो आप बिल्कुल ही जो बोल रहे हैं कि वो फ्रूटफुल नहीं है। तो यहाँ एक बात मैं कहना चाहूँगा कि ऐसा भी नहीं है कि फ्रूटफुल नहीं है। अगर आप teaching जॉब कर रहे हैं, किसी भी स्कूल में पढ़ा रहे हैं, किसी भी कॉलेज में आप पढ़ा रहे हैं, तो उसके साथ साथ में आपको जो है वो कुछ अदर प्लेटफॉर्म पर भी अपने आप को प्रूव करना पड़ेगा। जैसे कि अगर आप किसी प्राइवेट स्कूल में पढ़ाते हैं तो ये मेक श्योर कीजिए कि जो आपको जो भी फ्री टाइम मिल रहा है उसमें आप किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर पढ़ाने का ट्राई कीजिए, या फिर आप जो है वो अपने यूट्यूब चैनल पर भी अपनी teaching स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर दूसरे भी आजकल बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पर इवन आप जो है वो कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके भी एक्स्ट्रा अर्निंग कर सकते हैं। तो आप अगर ऐसी साइड बाय साइड कुछ एक्टिविटी स्टार्ट करेंगे, उससे हो सकता है कि आपको मॉनेटरी बेनिफिट्स इतना ना मिले स्टार्टिंग में, लेकिन एटलीस्ट आप अपनी जो पर्सनैलिटी है उसको आप डेवलप कर पाएंगे, अपनी स्किल्स को एनहेंस कर पाएंगे, और ये जो सारी चीज़ें हैं ये आपको फोर टू फाइव ईयर्स के बाद अच्छा बेनिफिट देगी डेफिनेटली, क्योंकि अभी जो समय है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से बदल रही है चीज़ें, और ख़ासकर अभी ये जो पेंडेमिक के बाद ऑनलाइन teaching का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस हो गया है। तो इस वजह से आपको क्या है, एक जो ट्रेडिशनल जो ढर्रा है उस पर चलेंगे तो काम बिल्कुल नहीं होगा। अपने आप को स्किल्स को हमको लगातार चेंज करते रहना होगा, अपडेटेड रहना होगा, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर आप लगातार ट्राई करते रहिए। तो ऐसे करके अगर आप अपनी स्किल डेवलप करेंगे तो आपको कभी सैचुरेशन भी नहीं होगा, मोनोटोनस भी नहीं लगेगी जॉब, और मॉनेटरी बेनिफिट भी आपको ज़्यादा होगा। तो मैंने यहाँ पर जो है ये दोनों ही चीज़ें आपके सामने क्लियर कर दी कि आप अगर teaching जॉब करते हैं प्राइवेट तो आपके लिए क्या बेनिफिट्स हैं, और अगर आप प्राइवेट जॉब इन इंडस्ट्रीज़ में अगर आप जाते हैं तो आपके लिए क्या बेनिफिट है। I hope ये वीडियो आपके जो थॉट है उसको काफ़ी हद तक क्लियर करने में सफल होगा। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी डाउट है आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। Thank you for watching this video. Video अच्छा लगा हो तो ज़रूर इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। Thank you.